पेरिस ओलंपिक 2024 के खत्म होने के बाद भारत में सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी का टॉपिक neeraj chopra और manu bhakar का एक वीडियो बन गया, जिसमें पेरिस ओलंपिक के दोनों मेडलिस्ट एक दूसरे से हंसते हुए बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं। यह वीडियो सोशल मीडिया पर एकदम से वायरल हो गया। फैंस इस वीडियो पर कमेंट करने लगे कि दोनों की शादी होने वाली है, रिश्ता पक्का और ना जाने क्या-क्या। जिसके बाद मनु की मां संग नीरज का वीडियो भी वायरल हुआ था। manu bhakar और neeraj chopra दोनों ही हरियाणा से हैं और दोनों ने ही भारतीय खेलों में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। neeraj chopra तो नेशनल क्रश के लिस्ट में भी हैं, वहीं अब manu bhakar भी नेशनल क्रश बन चुकी हैं। उनकी एक स्माइल देखने के लिए पब्लिक बेचैन रहती है। manu bhakar सबसे सफल महिला निशानेबाज हैं, जबकि नीरज ने टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रच दिया था। फैंस के लिए दोनों की शादी की बात इसलिए भी पुख्ता हो गई है क्योंकि manu bhakar की मां सुमेधा भाकर और neeraj chopra की मुलाकात का एक वीडियो इंटरनेट पर हॉट टॉपिक बन गया। इस वीडियो पर लोगों ने मजाक में कहा कि वह भाला फेंके स्टार से यह जानने के लिए बात कर रही हैं कि क्या वह उनकी बेटी के लिए बेस्ट जीवन साथी हैं। मनु के पिता राम किशन भाकर ने भी इस बात पर चुप्पी तोड़ी। वायरल मीम्स और पोस्ट की बाढ़ के बीच अब manu bhakar के पिता राम किशन भाकर ने दोनों की शादी को लेकर खुलकर बात की है और ये बताया है कि वह अभी बहुत छोटी है और उसकी शादी के बारे में नहीं सोच रहे। दैनिक भास्कर से बात करते हुए manu bhakar के पिता राम किशन भाकर ने कहा, मनु अभी बहुत छोटी है, उसकी शादी की उम्र भी नहीं है और अभी इस बारे में सोचा भी नहीं है। अपनी पत्नी और neeraj chopra को देखते हुए वायरल वीडियो पर टिप्पणी करते हुए राम किशन ने कहा, मनु की मां नीरज को अपने बेटे की तरह मानती है। नीरज के चाचा ने भी इन अटकलों को खारिज करते हुए कहा कि नीरज की शादी एक सार्वजनिक कार्यक्रम होगा और जब भी ऐसा होगा तो सबको पता चल जाएगा। उन्होंने कहा, जैसे नीरज ने मेडल जीता तो पूरे देश को पता चला, वैसे ही जब उनकी शादी होगी तो सबको पता चलेगा। भारत के स्टार शूटर manu bhakar ने हाल ही में खत्म हुए पेरिस ओलंपिक 2024 की महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल कंपटीशन और 10 metre air pistol mixed team competition दोनों में दो ब्रॉन्ज मेडल जीते। वहीं टोक्यो ओलंपिक 2020 के champion star javelin thrower neeraj chopra ने 89.45 मीटर का थ्रो कर इस ओलंपिक में सिल्वर मेडल अपने नाम किया। neeraj chopra टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड जीतने के बाद रियलिटी शो डांस प्लस सिक्स में खास मेहमान बनकर भी पहुंचे थे, जहां मशहूर डांसर शक्ति मोहन ने उन्हें प्रपोज करने के लिए कहा था ताकि वो राघव जुयाल को बता सके कि शादी के लिए कैसे प्रपोज किया जाता है। नीरज ने तब स्टेज पर आकर शक्ति मोहन से कहा था कि मेरी लाइफ में तो सबसे जरूरी जैवलिन है, मुझे ना अच्छा खाना बनाना आता है और ना ही मैं टाइम दे सकता हूँ। इस पर राघव जुयाल ने मजाक में कहा, आपने गलत जगह जैवलिन फेंक दिया। neeraj chopra से डांस शो में कुछ निजी सवाल भी पूछे गए, जिनमें से एक सवाल था neeraj chopra के साथ कुंडली कैसे मिलाएं। शो के जज सवाल को आसान करते हुए स्टार एथलीट से पूछते हैं, आपको किस तरह की लड़की पसंद है? neeraj chopra ने जवाब में कहा कि मैं खिलाड़ी हूं तो चाहता हूं कि खिलाड़ी हो जिसका काम पर फोकस हो, एक दूसरे और फैमिली का सम्मान करे। मुझे लगता है कि ये सबसे सही है। तो गाइज, आज के हमारे इस खास वीडियो में आपका क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही देखते रहिए The News15. वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।